डीडीसीज और तंजीम के बीच तालमेल बनाई रखना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे एसेम्बली एलेक्शन होंगे या नहीं होंगे आपके एलेक्शन तो होई जाएंगे अर्बन लोकल बॉडीज और पंचायप की एलेक्शन टाइम पे होंगे पार्लिमन्ट का एलेक्शन हो जाएगा जो असेम्बली की टिकेट की खोईश रखते हैं उनको पता नहीं कितनी देर इंतिजार करना हो अल्ला का शुकर है कि मैंने बहुत पहले ही कहा दिया ना मुझे असेम्बली का कोई ये नहीं है कि मुझे कोई परिशानी नहीं मैं अपनी जगे बिलकूल मुत्मैन हूँ जब होंगे होंगे देखी जाएगी दुख इस बात का जरूर होता है कि जो राफ्ता गवर्मन्ट और एड्मिनिस्ट्रेशन का होना चाहिए लोगों के साथ वो इस रकूमत में है इसलिए वो ऐसे ऐसे फैसले ले रहे हैं जिनसे लोग और ज्यादा नाराउस होते जा रहे हैं चाहे वो राशन को लेके हो चाहे वो मीटर को लेके हो चाहे वो पानी को लेके हो चाहे वो रोजगार को लेके हो हर तरह से देखा जाए तो सिवाई शोशा के इस हकूमत में और कुछ नहीं है जी ट्वेंटी के नाम पे कितने करोर जाया किये गए उस पे कभी ना कभी एक दिन एक कमिटी और कमिशन जरूर बिठाया जाएगा जरूर दूद का दूद पानी का पानी पता होना चाहिए किसको मिले ठेके कहां पे हुआ काम और बड़ी बात यह है कि जी ट्वेंटी तक जितना काम हो रहें भी कहते रहे कि ये सिर्फ जी ट्वेंटी को दिखाने के लिए है आज आप सिर्नगर जाके देखें जिस दिन जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई और हमारे महमान यहां से चले गए उस दिन के बाद जहां तक काम रुका हुआ था वही तक जहीं देखिए बटमालू देखें आगे जवार अगर जहां पर भी आप देखना चाहें कि लाग्चोग छानपूरा जहां पर भी मासरवाई गुपका रोड क्यूंकि वहां से एल जी साफ तो वो तो जी ट्वेंटी के भी माई बाप है तो जहां से एल जी साफ को गुजरना पड़ता है वहां एकार कायल तो यह रोज इंचायतों की उसकी तैयारी आप से करना बहुत ज़रूरी है जैनल सेक्ट्री साफ ने इसमें एक मिनिट भी जाया नहीं किया